अस्सलाम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। हाजिर हूँ mfenglishcenter से। तो स्टूडेंट, आज जो है हम अपना टॉपिक 1.5 शुरू करेंगे, जो कि है डेंसिटी एंड वॉल्यूम। और जो चैप्टर है वो है हमारे पास physical quantities and measurements. तो यहाँ पर हमें डेंसिटी और वॉल्यूम के बारे में पढ़ाया जाएगा। तो स्टूडेंट, यहाँ पर मैं एक आपको छोटी सी बात बता दूँ और इम्पोर्टेंट बात कि ये डेंसिटी एंड वॉल्यूम ये छोटा टॉपिक नहीं है। आगे जो है, आगे फिज़िक्स में यानी फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और मैट्रिक में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बच्चों को जो है वो बिल्कुल बेसिक ना पता होने की वजह से आगे जो चीज़ें आती हैं वो समझ में मुश्किल हो रही होती है आने में, और डेंसिटी और वॉल्यूम को समझने में मुश्किल होती है कि ये क्या चीज़ें हैं। तो इंशाल्लाह आज पूरी अच्छी तरीके से आपको डेंसिटी और वॉल्यूम का कॉन्सेप्ट जो है मैं कन्वे कर दूंगा और समझा दूंगा। तो ये जो है डेंसिटी और वॉल्यूम, इसके अंदर जो है वो सब हेडिंग्स भी हैं, जैसे कि मेजरिंग, मेजरिंग द वॉल्यूम और मेजरिंग सिलेंडर। तो मुख्तलिफ जो है और क्वांटिटीज़ भी मौजूद हैं और एक न्यूमेरिकल भी है छोटा सा, तो उसको भी देखेंगे, उसको भी करेंगे और चीज़ों को जो है वो अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको बात समझ में आ रही होगी। चैनल को जो है ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। class 9 की इंग्लिश और फिज़िक्स और मैथ, ये तीनों सब्जेक्ट मैं आपको करा रहा हूँ और इंग्लिश जो है मैं पूरी कंप्लीट करवा चुका हूँ, तो वो आप तमाम लेक्चर जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, हर यूनिट और हर एक्सरसाइज आपको मिल जाएगी। तो अपनी लेगेसी को कंटिन्यू रखूँगा और तमाम चीज़ों को यहाँ पर समझाने की कोशिश करूँगा। तो अपने टॉपिक को जो है वो शुरू करते हैं। देखें, लिखा हुआ है डेंसिटी एंड वॉल्यूम। तो सबसे पहले जो है हमें इंट्रोडक्शन दिया जा रहा है कि ये होता क्या है, तो देख लेते हैं। The three common phases और states of matter are solid, liquid and gas. तो देखें स्टूडेंट, इसमें क्या बताया जा रहा है कि हमारे पास जो है वो मैटर यानी जो मादा होता है उसकी तीन स्टेट्स होती हैं। यानी कोई भी चीज़ हमारे पास सिर्फ तीन स्टेट में मौजूद होती है, या तो सॉलिड होगी या लिक्विड या गैस। अब वाटर जो है ये सॉलिड भी होता है, लिक्विड भी होता है और गैस भी होता है। तो जब ये सॉलिड होता है तो आइस की फॉर्म में होता है, आपने देखा होगा आइस सॉलिड होता है। तो सॉलिड में जो है वो मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के बहुत करीब करीब होते हैं, यानी डेंस होते हैं, डेंसर होते हैं, ठीक है। अच्छा, लिक्विड में जो है वो मॉलिक्यूल्स सॉलिड के मुकाबले में दूर होते हैं, यानी रेयर होते हैं, एक दूसरे से थोड़े थोड़े दूर होते हैं। और लिक्विड की फॉर्म में वाटर जो है वो आम पानी की फॉर्म में, एच टू ओ की फॉर्म में मिल जाता है। अच्छा, गैस जब वेपर बन जाती है, वाटर जो है वो गैस भी बनता है, वेपर बनते हैं। तो गैस में जो मॉलिक्यूल है वो लिक्विड और सॉलिड के मुकाबले में बहुत ज़्यादा ज़्यादा दूर होते हैं एक दूसरे से, और फ्री जो है वो इजीली मूव कर सकते हैं। तो तीन स्टेट जो है हमारे पास मैटर की होती हैं, इसके अलावा मैटर की कोई और स्टेट नहीं होती। तो आगे पढ़ते हैं, a solid maintain a fix shape and a fix size, even it same force it is apply it not readily readily change it its volume. तो देखें इधर क्या बात की जा रही है कि जब हम सॉलिड पर फोर्स लगाते हैं, यानी जब हम सॉलिड पर फोर्स लगाएंगे तो वो जो है अपनी शेप को मेंटेन रख सकता है। यानी अगर ऐसा है कि आपके पास कोई बर्फ़ है, उसके ऊपर आपने कुछ फोर्स अप्लाई की, तो ऐसा तो नहीं है कि वो फ़ौरन के फ़ौरन वाटर बन जाएगी, बल्कि वो जो है अपनी शेप को मेंटेन रख सकेगा और अपनी शेप को फ़ौरन लूज़ नहीं करेगा। आप चाहें तो इसको एक्सपेरिमेंट करके भी देख सकते हैं कि कोई बर्फ़ का क्यूब लें और उसके ऊपर अपनी हाथ से फोर्स अप्लाई करें तो उसकी शेप जो है वो नहीं बिगड़ेगी, बल्कि वो अपनी शेप में मेंटेन रहेगा। अब इसी किस्म की चीज़ जो है वो हम लिक्विड के साथ करते हैं। तो लिखा हुआ है a liquid does not maintain a fix shape, it takes on the shape of its container, but a liquid but like a liquid it is not readily compressed and its volume can be changed significantly only by a large force. तो स्टूडेंट अब जो है वो लिक्विड लिक्विड पे बात करते हैं, यानी जो है हमारे पास जो लिक्विड फॉर्म होती है उसके ऊपर बात करते हैं। तो देखें लिक्विड की जो है कोई डेफिनेट शेप नहीं होती, आप जो है उसे किसी भी कंटेनर या किसी भी बर्तन में डालें वो उसी शेप में आ जाता है। जैसे कि आपके पास जो है कोई लिक्विड है, पानी है, अब आपने उसे जो है वो बड़े बर्तन में डाला तो वो जो है उसी बर्तन की शेप ले लेगा, या अगर आपने गोल सुराही में डाला तो वो उसी गोल सुराही की जो है वो शेप ले लेगा। तो अगर आप जो है वो लिक्विड पे फोर्स अप्लाई करें तो लिक्विड जो है वो अपनी शेप को चेंज कर देता है। क्यों? क्योंकि मॉलिक्यूल्स दूर दूर होने की वजह से अगर आप उसे कंप्रेस करने की कोशिश करते हैं तो वो जो है क्या करता है, मतलब अपनी शेप को चेंज कर लेता है और वो अपनी शेप को जो है वो मेंटेन नहीं रख पाता है। अब इसी तरह से जो है वो वॉल्यूम के ऊपर बात करते हैं। तो हमारे पास जो सॉलिड का वॉल्यूम होता है उसको भी चेंज करना मुश्किल होता है और लिक्विड के लिक्विड का जो वॉल्यूम होता है इसको भी जो है वो चेंज करना मुश्किल होता है। क्यों? क्योंकि इनका वॉल्यूम जो है वो फिक्स्ड होता है सॉलिड और लिक्विड का। तो इनकी शेप का ऊपर हमने बात कर ली और इनके वॉल्यूम्स के ऊपर बात कर ली। अब बात करते हैं गैस किस तरह की होती है हमारे पास। However, a gas has neither a fixed shape nor a fixed volume. It will expand to fill its container. तो देखें अब गैस के ऊपर बात करते हैं कि गैस का भी जो है वो कोई फिक्स शेप नहीं होती, ना ही कोई फिक्स वॉल्यूम होता है। जिस तरह पानी का कोई फिक्स जो है वो शेप नहीं थी, जिस कंटेनर में डाल रहे थे उसी कंटेनर में चली जाती थी, लेकिन वॉल्यूम जो था वो फिक्स था। लेकिन गैस के पास ना ही कोई फिक्स वॉल्यूम होता है, ना ही कोई फिक्स जो है वो शेप होती है। क्यों? क्योंकि अगर हम गैस को जिस चीज़ के अंदर डालें वो उसी फॉर्म में आ जाती है। यानी अगर आप कोई गैस को बलून की फॉर्म में डालें, यानी अगर किसी गैस को बलून में फिल करें तो वो जो है वो बलून को क्या करती है, बड़ा कर देती है, और वो जो है गैस के मॉलिक्यूल जो है वो प्रेशर लगाते हैं बलून की सरफेस पर, गुब्बारे की सरफेस पर, और जो है हमारे पास जो गुब्बारा है वो फूल जाता है। तो अगर आपसे कभी ये सवाल हो कि गुब्बारा जो है वो किस तरह से फूलता है, तो आप कहेंगे कि जो गैस के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो जो है फोर्स लगा रहे होते हैं बलून की सरफेस पर, और गैस और बलून जो है इस तरह से फिर फूल जाता है। तो हम हमने जो है वो सॉलिड लिक्विड गैस के ऊपर बात कर ली, लेकिन हमने तो डेंसिटी और वॉल्यूम पे बात करनी थी। तो डेंसिटी और वॉल्यूम को इन चीज़ों के बगैर, सॉलिड लिक्विड गैस के वॉल्यूम और शेप के बगैर नहीं समझा जा सकता था। तो अब आगे जो है हम आगे बात करते हैं कि हमारे पास आगे क्या बिहेवियर दिए हुए और क्या चीज़ हमें आगे बताई जा रही है। तो स्टूडेंट इसी इसी पैराग्राफ में हमें आगे जो है ये बात बताई जा रही है कि अगर हमारे पास कोई लकड़ी का बड़ा सा तख्ता हो और वो भारी हो, तो अगर हम उसे पानी के ऊपर डाल दें तो वो जो है वो तैरने लग जाता है। अब वो क्यों तैरने लग जाता है? क्यों? क्योंकि वो पानी के सरफेस को ज़्यादा घेरता है और उसके ऊपर जो है वो पानी का सरफेस ज़्यादा टच हो रहा होता है, तो इसीलिए जो है वो तैरने लग जाता है। लेकिन अब सुई जो कि बहुत मामूली सी होती है, बहुत छोटी सी होती है और उसका वेट भी बहुत हल्का होता है, अगर हम जो है वो लकड़ी के तख्ते के मुकाबले में देखें तो उसका सुई का जो हमारे पास सरफेस है और सुई की जो एरिया है वो बहुत कम है और वेट भी बहुत कम है, लेकिन वो सुई जो है इतना हल्का होने के बावजूद भी डूब जाती है। और वो क्यों डूब जाती है? क्यों? क्योंकि उसकी जो सरफेस एरिया जो उसकी जगह होती है वो बहुत कम होती है। तो डेंसर, यहाँ पर डेंसर और रेयर की बात आ जाती है। तो हमारे पास जो सॉलिड होता है उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो डेंसर होते हैं, यानी बहुत एक दूसरे के करीब करीब होते हैं सॉलिड के, तो वो जो है ऊपर तैरने लग जाता है पानी के, और सुई जो है वो वो भी सॉलिड ही होती है, लेकिन उसके अंदर जो है मॉलिक्यूल्स भी कम है और वो बहुत पतली होती है, तो इसीलिए जो है वो पानी की सतह में चली जाती है। तो यहाँ पर जो है हमने ये बात कर ली। अच्छा, अब जो है हम आगे बात करते हैं और आगे चीज़ों को समझते हैं। तो अब जो है हमारे पास मेजरिंग द वॉल्यूम, तो हम वॉल्यूम को किस तरह से मेजर करते हैं इस चीज़ के ऊपर जो है हमें आगे बात की जाएगी। तो इसे पढ़ते हैं और फिर समझते हैं। For density to be measured or calculated, we first need to find the volume of substance. Most of solid geometrical shapes have formula for their volume which is obtained through different parameters such as radius, height, depth, width, base and length. But for irregular objects, liquid and gases, the approach is unusual. The volume of liquid can be measured with the help of cylinders and beakers. तो देखें यहाँ पर आपको क्या बात बताई जा रही है कि अगर आप डेंसिटी को मेजर करना चाहते हैं, यानी आप ये पता करना चाहते हैं कि कितने पर मीटर वॉल्यूम में कितना मास है, इस चीज़ को जो है वो डेंसिटी कहा जाता है। पहले तो ये याद रख लें कि डेंसिटी क्या है कि कितने पर मीटर वॉल्यूम में, यानी कितने यूनिट वॉल्यूम में कितना हमारे पास जो है वो मास है, इसे जो है वो डेंसिटी कहा जाता है। तो अगर आप जो है वो डेंसिटी को मेजर करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या पता करना पड़ेगा, वॉल्यूम।
अच्छा, अब वॉल्यूम को पता करने के कुछ तरीक़ेकार होते हैं। अगर आपके पास रेगुलर शेप है यानी ज्योमेट्रिकल शेप है, यानी जिसके अंदर लेंथ, ब्रेथ, लेंथ, विड्थ और हाइट जो है वो ऐसी है कि आप इजीली मेजर कर सकते हैं, तो जो है आप इजीली फिर वॉल्यूम को मेजर कर सकेंगे। तो वॉल्यूम अगर ज्योमेट्रिकल है, यानी जैसे कि एक बॉक्स ले लें, वो जो है एक ज्योमेट्रिकल शेप होता है, रेगुलर शेप होता है, आप उसकी शेप को डिफाइन कर सकते हैं कि भाई ये तो स्क्वायर है या रेक्टेंगुलर है। तो उसके वॉल्यूम को पता करने का क्या फार्मूला होगा, उसकी जो है वो हाइट, यानी उसकी जो है वो लम-, उसकी जो है वो हाइट कितनी है, यानी उसकी चौड़ाई कितनी है, ये पहले मेजर कर लीजिए, और फिर उसकी जो है वो विथ यानी उसकी जो है वो फैला हुआ कितना है ये मेजर कर लीजिए, और फिर उसकी लेंथ यानी उसकी लंबाई कितनी है, ये तीनों चीज़ें मेजर कर लीजिए। तो फिर आप इन तीनों चीज़ों को जब मल्टीप्लाई करा देंगे, यानी लेंथ और ब्रेथ और हाइट, या लेंथ विथ और हाइट, विथ को जो है वो ब्रेथ भी कहा जाता है, तो लेंथ, हाइट और विथ, जब इन तीनों चीज़ों को आप मल्टीप्लाई करा देंगे तो आपके पास जो है वो वॉल्यूम आ जाएगा। तो हाइट को क्या बोलते हैं स्टूडेंट उर्दू में? उर्दू में हाइट को जो है वो बोला जाता है हमारे पास ऊंचाई, यानी वो कितना लंबा है। अच्छा, विथ को या ब्रेथ को जो है वो उर्दू में बोला जाता है चौड़ाई, यानी वो कितना जो है वो फैला हुआ है। और लेंथ को जो है वो लंबाई कहा जाता है, यानी कितना जो है वो बड़ा है। तो जब ये तीनों चीज़ें आप आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास वॉल्यूम आ जाएगा। तो जब भी वॉल्यूम का जो ऐसा यूनिट होता है वो होता है मीटर क्यूब, क्योंकि उसमें लेंथ, विथ और हाइट जो है ये मौजूद होती है। तो ये तो हमने बात कर ली कि भाई रेगुलर शेप हो जिसका हम शेप बता सकें उसका वॉल्यूम कैसे पता करेंगे। अब जो है वो इर्रेगुलर शेप की बात करते हैं। जैसे कि इर्रेगुलर शेप हमारे पास होता है लिक्विड, यानी जिसका जो है वो वॉल्यूम तो होता है लिक्विड के पास, लेकिन हमारे पास कोई ख़ास उसका जो है वो शेप नहीं होता। अब गैस, इसका हम वॉल्यूम कैसे पता करेंगे? तो इन दोनों चीज़ों का वॉल्यूम पता करने का क्या तरीका होगा, हम जो है वो या तो सिलेंडर का इस्तेमाल करेंगे या बीकर का इस्तेमाल करेंगे। तो अगर आप जो है वो डायग्राम देखें 1.24, तो यहाँ पर आपको एक सिलेंडर दिया हुआ है। तो सिलेंडर के अंदर हमने एक लिक्विड भर दिया। तो जब हमने एक लिक्विड को उसमें फिल किया तो जितना उस लिक्विड जो है वो जितनी उसने हमें मेजरमेंट दी वहाँ तक हमने अपनी आँखों को रखा, और फिर जहाँ तक मेजरमेंट आई वहाँ हमने जो है वो उसको काउंट कर लिया। तो ये हमारे पास क्या आ गया, इस तरह से हमारे पास वॉल्यूम आ गया। तो ये जो हमारे पास सिलेंडर होता है ये वॉल्यूम को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ तक जो है हमारे पास इसमें लिक्विड का वॉल्यूम पता कर लिया जाता है। तो ये किन किन वॉल्यूम, किन चीज़ों का वॉल्यूम पता करने के लिए इस्तेमाल होता है सिलेंडर? इर्रेगुलर शेप, यानी जिसकी कोई डेफिनेट शेप नहीं हो। अब मैं आपको पूछूं कि पानी की कौन सी शक्ल होती है, तो आप नहीं बता सकते, और गैस की भी कोई शक्ल नहीं बता सकते। जिस चीज़ में डालो उसी चीज़ की शक्ल ये ले लेते हैं। तो उनका वॉल्यूम पता करने के लिए फिर हम सिलेंडर और बीकर्स का जो है वो इस्तेमाल करते हैं। बीकर्स वो जो कि आप लैब्स में देखते हैं रखी हुई होती है सुराही जैसी छोटी सी, उसे बीकर्स कहा जा रहा होता है।
अच्छा, अब जो है हम बात कर लेते हैं मेजरिंग सिलेंडर। तो हमने जो है वो मेजरिंग द वॉल्यूम पे बात कर लिया, मेजरिंग सिलेंडर पे बात करते हैं कि ये काम किस तरह से करता है। तो देखें यहाँ लिखा हुआ है कि measuring cylinder is a glass और plastic cylinder with a scale graduated in cubic centimetres और मिलीमीटर्स। देखें यहाँ पर आपको क्या बात की जा रही है, यहाँ पर आपको ये बताया जा रहा है कि ये जो मेजरिंग सिलेंडर हैं या ये ग्लास के बनाए जाते हैं या प्लास्टिक के। अच्छा, अब प्लास्टिक के कब बनाए जाते हैं? तो जब बच्चों के हाथ में दिए जाते हैं ना इन्हें, तो उनको प्लास्टिक के बनाकर दिए जाते हैं क्योंकि कांच के वो तोड़ देते हैं। अक्सर आपने आपकी लैब में देखा होगा कि प्लास्टिक के जो है ये सिलेंडर्स रखे हुए होते हैं वॉल्यूम मेजर करने के लिए लिक्विड का। तो ये वहाँ पर प्लास्टिक के इसलिए रखे जाते हैं कि भाई टूटे ना। और अक-, बड़ी लैब्स में जहाँ पे बड़े काम करते हैं, जहाँ पर जो है वो जहाँ पर बड़ी बड़े जो है वो टेस्ट किए जा रहे होते हैं, तो वहाँ पर कांच की इस्तेमाल की जाती हैं क्योंकि कांच के जो है वो ज़्यादा अच्छे रहते हैं। तो वहाँ पर कांच की इस्तेमाल होती है और अक्सर स्कूल्स की लैब में, कॉलेज की लैब्स में प्लास्टिक के जो है वो होते हैं मौजूद। तो दोनों से ही वॉल्यूम आ जाता है। अच्छा, अब ये होता क्या है, इसके ऊपर जो है वो लाइंस बनाई हुई होती हैं, यानी एक स्केल बनाया हुआ होता है। तो ये स्केल जो है वो वॉल्यूम्स को बता रहा होता है और इस स्केल की जो रीडिंग होती है वो होती है सेंटीमीटर्स में या मिलीमीटर्स में। अगर ज़्यादा एक्यूरेट पता करना है ना तो मिलीमीटर्स में पता करेंगे, और अगर बस नॉर्मल पता करना है तो सेंटीमीटर्स में जो है वो पता कर लेंगे। सही है। तो हमारे पास यहाँ पर बात आएगी कि एक लीटर कितने के बराबर होता है। तो अगर आप ऊपर देखें तो हमारे पास लिखा हुआ है कि एक लीटर जो है वो थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब के बराबर होता है और एक मीटर क्यूब जो है वो थाउजेंड लीटर के बराबर होता है। तो ये बात आपने जो है याद रखनी है, आगे इस्तेमाल हो रहा होता है फॉर्मूले में। तो ये जो चीज़ें हैं ये लैब्स में इस्तेमाल की जाती हैं हमारे पास वॉल्यूम को मेजर करने के लिए। अब किस तरह मेजर किया जाता है मैं बताता हूँ। अब हमारे को जिस भी चीज़ का वॉल्यूम मेजर करना है हम उस चीज़ को जो है इसके अंदर भर देंगे, यानी इस उस लिक्विड को इसके अंदर भर देंगे, इस सिलेंडर के अंदर भर देंगे। तो जहाँ तक वो उठेगी, रॉड में जहाँ तक रीडिंग आ रही होगी, जहाँ तक लिक्विड उठ रहा होगा, वो चीज़ हम मेजर कर लेंगे। तो फिर इस तरह से हमें जो है वो वॉल्यूम जो है वो मेजर हो जाएगा और वॉल्यूम हासिल हो जाएगा। अब मास हमें पता है, वॉल्यूम हमने जो है वो सिलेंडर की मदद से और जो है वो length breadth height regular shape का पता कर लिया। यानी अगर रेगुलर शेप का वॉल्यूम पता करना है तो कैसे पता करेंगे, लेंथ विथ हाइट। देखिए मैंने फिर कहा ब्रेथ को जो है वो विथ को जो है वो हम विथ को जो है वो हाइट भी, विथ को जो है हम ब्रेथ भी कहते हैं, एक ही चीज़ है। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास वॉल्यूम भी आ गया और जो है वो मास भी आ गया। तो अब जो है हम आगे पढ़ेंगे। अच्छा, अब हम लिक्विड के ऊपर वॉल्यूम पे भी बात कर लेते हैं, थोड़ा सा लिक्विड का वॉल्यूम जो है वो किस तरह से होता है इसके ऊपर भी बात कर लेते हैं। फिर जो है हम आगे डेंसिटी की तरफ जाते हैं।
तो देखें स्टूडेंट, यहाँ पर भी आपको वही बात बताई जा रही है जो कि मैंने ऊपर बताई, तो फिर भी एक बार पढ़ देता हूँ ताकि आपको दोबारा समझ में आ जाए अच्छी तरीके से। इसमें कहा जा रहा है कि a volume of about a litre or so can be measured using a measuring cylinder when the liquid is poured into into the cylinder the level on scale give the volume. तो यहाँ पर वही बात हो रही है कि जब हम जो है वो कोई भी लिक्विड, चाहे पानी हो या कोई भी एसिड हो या कोई भी और लिक्विड, जब हम उसे सिलेंडर के अंदर डाल देते हैं तो वो जो है एक लेवल तक उठता है पानी या कोई भी लिक्विड, तो फिर जहाँ तक वो उठ रहा होता है वहाँ पर हम आँख रखते हैं अपनी और देख लेते हैं कि भाई ये 80 मिलीमीटर क्यूब तक आ रहा है या जो है ये सेंटीमीटर क्यूब तक आ रहा है, फिर हम जो है मेजर कर लेते हैं और हमें रीडिंग पता चल जाती है। तो वॉल्यूम ऑफ लिक्विड तो आसान है पता करना कि भाई उसे तो सिलेंडर में डाला और पता कर लिया। अब आ जाते हैं हम अपने रेगुलर सॉलिड का जो है वो लिक्विड पता कर, वॉल्यूम पता करते हैं। यानी हमारे पास अगर कोई चीज़ सॉलिड है उसका भी वॉल्यूम होगा, उसके अंदर भी जो है वो मास मौजूद होगा कुछ वॉल्यूम में, तो उसको कैसा पता करते हैं चले देख लेते हैं। और इर्रेगुलर का भी आपको आगे दिया हुआ है। तो लिखा हुआ है कि if an object has a regular shape its volume can be calculate. For instance volume of a rectangular block length multiply by width multiply by height, volume of a cylinder pi multiply by radius का स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय हाइट। देखें रेगुलर सॉलिड है, रेगुलर सॉलिड किस तरह के होते हैं मैंने आपको शुरू में भी बताया। जैसे कि आपके पास एक बॉक्स है, आपने उसको देखा, भाई आपने देख कर कहा कि ये स्क्वायर का, स्क्वायर की फॉर्म में है। स्क्वायर की फॉर्म में कैसे होगा कि उसकी हाइट और उसकी जो लेंथ है, उसकी जो विड्थ है आपस में बराबर हों, ठीक है, तो ये एक स्क्वायर फॉर्म में हो गया। लेकिन अगर रेक्टेंगुलर की फॉर्म में है, यानी जो है वो एक रेक्टेंगुलर फॉर्म है, तो आप कैसे पहचानेंगे? आपने देखा, पहचान लिया कि भाई एक रेक्टेंगुलर फॉर्म है, रेगुलर शेप हो गई। यानी रेगुलर शेप्स वो शेप्स होती हैं जो कि आप देखकर पहचान लें। जैसे कि आपका एक टीवी, ये भी एक रेक्टेंगुलर फॉर्म में होता है, देखते ही पहचान लेते हैं। ऐसा तो नहीं है कि टीवी आपका रेगुलर शेप में होता है, टेढ़ा मेढ़ा बना हुआ होता है। आपका ये जो होता है, जो बोर्ड लगा होता है आपके क्लास में, वो भी एक रेगुलर फॉर्म में होता है, रेगुलर शेप में, उसमें भी लेंथ, ब्रेथ और हाइट जो है वो मौजूद होती है, विड्थ मौजूद होती है। तो आप देख के पहचान लेते हैं भाई, वो जो जिन चीज़ों को आप देख के पहचान लें, जिन सॉलिड को, तो वो जो है वो रेगुलर शेप्स होती हैं, ठीक है। अब दरवाज़ा, इसी तरह से बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो उनका अगर आपको वॉल्यूम पता करना है तो कैसे करेंगे? तो उनका वॉल्यूम इस तरह पता होगा कि आप उनकी लेंथ को मेजर करेंगे, जो कि आप किसी भी स्केल से जो है वो मेजर कर सकते हैं आप, ठीक है। तो किसी भी स्केल से आप उसे मेजर कर लेंगे, उसके बाद उसकी विड्थ यानी वो कितना चौड़ा है ये मेजर करेंगे, ये भी आप इजीली कर सकते हैं। इसके लिए आप जो है वो वर्नियर क्लिपर या दूसरी चीज़ों का इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। तो तो लेंथ मेजर करने के लिए आप स्केल यानी जिसे हम जो है वो मीटर रूल भी कहते हैं, और वर्नियर कैलिपर से जो है आपने उसकी चौड़ाई मेजर कर ली यानी विड्थ मेजर कर ली। अब हाइट कैसे मेजर करेंगे? हाइट भी जो है आप स्केल से यानी मीटर रूल से ही मेजर करेंगे। तो स्केल को मीटर रूल कहा जाता है, ये मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूँ इससे पहले के टॉपिक्स में, तो वो नहीं देखा है तो वो भी देख लीजिएगा। तो हमने जो है वो तीन चीज़ें मेजर कर ली, लेंथ, विड्थ और हाइट, सही है। तो अब इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई करा दें, आपके पास वॉल्यूम आ गया कि कितनी जगह जो है ये घेर रहा है, ठीक है। वॉल्यूम क्या होता है कि कोई चीज़ कितनी जगह घेर रही है। अच्छा, अब आपको एक सिलेंडर का वॉल्यूम पता करना है। ये तो आपने जो है वो रेक्टेंगुलर ब्लॉक का वॉल्यूम पता कर लिया। सिलेंडर भी एक फिक्स शेप होती है ना, होता गोल है लेकिन फिक्स शेप होती है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पाई, पाई की वैल्यू फिक्स होती है 3.142, तो इसके ऊपर आगे भी डिस्कस करेंगे। और रेडियस यानी सेंटर से लेकर किसी भी पॉइंट तक का डिस्टेंस जो है वो पता कर लिया आपने, रेडियस भी आपको पता करने का फॉर्मूला आगे दिया जाएगा, और उसका स्क्वायर ले लिया और हाइट को भी पता कर लिया। तो इन तीनों चीज़ों को आपस में मल्टीप्लाई कर दिया तो किसी भी सिलेंडर का वॉल्यूम आपके पास आ गया। तो ये जो है आपके पास रेगुलर शेप्स का आपने जो है वो रेगुलर सॉलिड का जो है आपने वॉल्यूम पता कर लिया। अब मैं आपको इर्रेगुलर सॉलिड दे दूँ, यानी कोई पत्थर दे दूँ। अब आपने पत्थर देखा होगा, कोई रेगुलर शेप नहीं होती, होता तो वो सख्त ही है, सॉलिड ही है, लेकिन उसकी कोई रेगुलर शेप नहीं होती, कहीं से कोने निकले हुए हैं, कहीं से अलग कोने निकले हुए हैं, तो हर अलग-अलग पत्थर की अलग-अलग शेप होगी। तो अब इनका वॉल्यूम कैसे पता करेंगे आप, क्योंकि ना ही आपको हाइट पता चलेगी और ना ही आपको जो है वो लेंथ पता चलेगी और ना ही आपको विड्थ पता चलेगी। तो इसका भी एक तरीका है जो कि आपको फिगर 1.25 में दिया हुआ है। तो वो कैसे पता करेंगे आप, आप जो है एक सिलेंडर लेंगे। तो थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि लिखा हुआ क्या है। For an irregular solid its volume is calculated by lowering the object in a partially filled measuring cylinder. तो लोवरिंग का मतलब होता है डालना, किसी चीज़ में किसी चीज़ को डाल देना। तो आप कैसे पता करेंगे, आप एक सिलेंडर लेंगे, ठीक है, सिलेंडर के अंदर आप लिक्विड भर लेंगे। लिक्विड आप कोई भी भर लें, पानी या जो भी आपके पास लिक्विड वहाँ पर मौजूद हो, वैसे तो पानी ही लिया जाएगा, ठीक है। तो लिक्विड आपने भर लिया, एक पत्थर ले लिया। अब आप पत्थर का पता करना चाहते हैं वॉल्यूम, तो उस पत्थर को उस सिलेंडर के अंदर डाल देंगे, यानी उस सिलेंडर में पहले से पानी मौजूद है, आप फिगर देख सकते हैं, तो पानी मौजूद है, आपने जो है वो पत्थर डाल दिया। अब पत्थर डालने से क्या होगा, रॉक पत्थर को कहते हैं, तो फिर जो पानी है वो इंक्रीज़ कर जाएगा, जो पहले जो उसका लेवल था अब उस लेवल से वो ऊपर आ जाएगा। इस चीज़ को मैं इस तरह समझाता हूँ कि आपने जो है वो अक्सर एक कहानी सुनी होगी कि एक कौवा था, बहुत प्यासा था और उसको पानी पीना था। अब पानी जो है वो नीचे था, यानी जो सुराही थी या जो भी वो बर्तन था उसके नीचे था, पानी पीना चाहता था, वो खुद तो गया नहीं, नीचे तो नहीं उतरा पानी पीने के लिए। उसने क्या किया, पत्थर लाता रहा, जमा करता रहा, उस बर्तन में डालता रहा, तो पानी ऊपर आ गया। बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट यहाँ भी अप्लाई हो रहा है। तो अब आपको पता चल गई होगी कि वो कौन सी साइंस अप्लाई की थी उसने। उसने ये साइंस अप्लाई की थी कि उसने पत्थर डालता गया और जो वेट था, जो वॉल्यूम था पानी का और जो वॉल्यूम था सॉलिड का, ये दोनों हमारे पास ऐड होते जा रहे थे। तो इस तरह से जो है वो लिक्विड ऊपर की तरफ आते जा रहा था, लेवल बढ़ता जा रहा था पानी का। क्या कर रहा था कौवा कि वो एक वॉल्यूम था हमारे पास पत्थर का, एक वॉल्यूम हमारे पास पानी का, तो दोनों मिल रहे थे, ऐड हो रहे थे, तो वॉल्यूम जो है वो बढ़ रहा था, टोटल वॉल्यूम। तो फिर क्या करता है यहाँ पर हम, हम उसको डाल देते हैं सिलेंडर में और हमारे पास वो पानी ऊपर आ जाता है। तो यहाँ पर हमने पानी पीना नहीं है, यहाँ पर हमने सिर्फ देखना है कि भाई तो अब पता कैसे करेंगे, अभी भी वॉल्यूम तो सॉलिड का पता नहीं हुआ, बहुत ईजी है। तो नीचे लिखा हुआ है कि अब नीचे लिखा हुआ है, नीचे पढ़ते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ इसमें कहा क्या जा रहा है, ताकि आप बाद में भी पढ़ें तो आपको पता हो कि क्या बात हो रही थी। तो यहाँ कहा जा, कहा जा रहा है the total volume is found, the volume of the solid is measured in a separate experiment and then subtract from the total volume. देखिए अब मैं बताता हूँ हुआ क्या। पहले आपने पत्थर डालने से पहले आपके पास एक वॉल्यूम मौजूद था जो कि 200 आपको यहाँ पर शो किया जा रहा है। अब 200 मिलीलीटर है, ठीक है, 200 मिलीलीटर यहाँ वॉल्यूम आपके पास पहले से था। आपने पत्थर को डाल दिया, 300 हो गया। क्या हो गया? 300 मिलीलीटर हो गया। तो आप क्या करेंगे, आपके पास जो पत्थर डालने से पहले वॉल्यूम था उसको जो है, यानी आपने जो पत्थर डाल दिया, इसमें ऐसे करेंगे कि आपने पत्थर डाला तो आपके पास जो पत्थर डालने के बाद वॉल्यूम आ रहा है उसको जो है माइनस कर देंगे पत्थर डालने से पहले वाले वॉल्यूम में। यानी इसको ऐसे समझ लीजिए कि 300 को माइनस कर देंगे 200 से। तो जब माइनस करके जो वॉल्यूम आपके पास आएगा वही वॉल्यूम सॉलिड का होगा, इरेगुलर शेप का। यानी इसको इस तरह से एक और बार रिपीट करता हूँ कि जो वॉल्यूम आपके पास पत्थर डालने के बाद आया, पत्थर डालने के बाद आपके पास वॉल्यूम आया 300, पत्थर डालने से पहले आपके पास वॉल्यूम था 200 मिलीलीटर, तो 300 को 200 से माइनस करेंगे तो ये जो 100 मिलीलीटर होगा ये आपके पास सॉलिड का वॉल्यूम होगा। तो इस तरह से आप इरेगुलर शेप्स का वॉल्यूम पता कर सकते हैं। तो ये बात याद रखिएगा कि इरेगुलर शेप का वॉल्यूम किस तरह पता करते हैं, अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर दिया। अच्छा, अब आ जाते हैं डेंसिटी पर। अब सिंपल है, कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है। तो डेंसिटी हमारे पास क्या होती है, इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं। The term density of a substance is defined as mass of substance m per meter volume V. It is denoted by Greek letter. तो डेंसिटी के P को, यानी ये P नहीं है, पहले तो ये बता दूं, ये होता है रॉ। देखें ये जो P लिखा हुआ है ये लिखा हुआ है रॉ, आर एच ओ रॉ। तो इसका जो फॉर्मूला होता है इस रॉ का यानी डेंसिटी का, वो होता है मास अपॉन वॉल्यूम, यानी कितने पर मीटर वॉल्यूम में, कितने पर मीटर वॉल्यूम में कितना मास फैला हुआ है। अब पर यूनिट वॉल्यूम, कितने पर यूनिट वॉल्यूम में कितना मास फैला हुआ है, ये हमारे पास डेंसिटी होती है। अब पर यूनिट जो है ना, पर यानी अब ये मीटर क्यूब भी हो सकता है, पर मीटर क्यूब, पर सेंटीमीटर क्यूब, पर मिलीमीटर क्यूब, ठीक है। तो यूनिट लगाने का मकसद ये है कि यहाँ पर आप कोई सा भी यूनिट ले सकते हैं, एसआई भी ले सकते हैं, सेंटीमीटर भी ले सकते हैं और मिलीमीटर भी ले सकते हैं। तो कितने पर यूनिट वॉल्यूम में कितना मास फैला हुआ है, ये डेंसिटी होती है, याद रखिएगा। यानी आपके पास एक मीटर क्यूब वॉल्यूम है, उसमें कितना मास मौजूद है, ये डेंसिटी है। आपके पास जो है वो दस मीटर क्यूब वॉल्यूम है, उसमें कितना मास है, ये डेंसिटी है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आ जाते हैं, दस मीटर क्यूब मैंने एक एग्जाम्पल देने के लिए आपको बोला, असल में आप डेफिनेशन यही रखिए कि कितने मीटर क्यूब में कितना वॉल्यूम फैला हुआ है, ठीक है। तो ये हमें पता चल जाएगा डेंसिटी कितनी है। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं डेंसिटी इन, अब डेंसिटी के ऊपर मज़ीद बात करते हैं। देखिए डेंसिटी जो है वो हमारे पास जो प्योर, जो प्योर सॉलिड होते हैं उनकी डेंसिटी तो एक तरह से हमारे पास फिक्स्ड आ रही होती है, यानी एक ही जैसी आ रही होती है बार बार। लेकिन जो चीज़ें प्योर नहीं होती उनकी डेंसिटी जो है वो चेंज होती रहती है। अब आपके पास प्योर गोल्ड है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि object made of a particular pure substance such as pure gold can have any size और mass but its density will be same for each. तो आपके पास जो प्योर चीज़ें होती हैं उनकी डेंसिटी सेम रहती है, और जो आपके पास चीज़ें प्योर नहीं होती यानी उनमें मिलावटें होती हैं, उनमें जो है वो तब्दीलियाँ होती हैं, तो उनकी डेंसिटी चेंज होती रहती है। क्यों? क्योंकि कहीं पर कोई चीज़ ज़्यादा मिली हुई होती है, कहीं पर कोई चीज़ कम मिली हुई होती है, तो इसीलिए डेंसिटी पर फ़र्क आ रहा होता है। अब कोई चीज़ प्योर है तो उसके अंदर वही चीज़ पूरी तादाद में मौजूद होगी। अब प्योर गोल्ड का मतलब क्या है कि इस गोल्ड में कोई और चीज़ नहीं मिलाई है। तो जब भी हम अलग-अलग जगह से प्योर गोल्ड को निकालेंगे, उसका वॉल्यूम लेंगे तो वो सेम ही आए, डेंसिटी लेंगे वो सेम ही आ रही होगी। लेकिन अब एक प्योर गोल्ड नहीं है, मिलावट शुदा गोल्ड है, तो उसकी हम मुख्तलिफ जगह से अगर डेंसिटियाँ निकालेंगे ना तो वो अलग-अलग आ रही होगी। क्यों? क्योंकि कहीं पर जो है वो हमारे पास जो इम्प्योरिटी है वो ज़्यादा मिली होगी, कहीं पर कम मिली होगी। तो इसीलिए जो प्योर चीज़ की डेंसिटी होती है वो सेम रहती है, और जो अनप्योर होती है वो उसकी जो है वो डेंसिटी अलग-अलग आ रही होती है। अच्छा, अब आप डेंसिटी की मदद से मास भी निकाल सकते हैं। अब आपके पास मास निकालने का तो एक फार्मूला वो भी है, F is equal to M A. आपको फोर्स पता हो, एक्सेलरेशन पता हो, तो फोर्स को एक्सेलरेशन से डिवाइड करा दें तो आपके पास मास आ जाता है। लेकिन आप यहाँ पर भी मास निकाल सकते हैं। अगर आपको जो है वो मास पता है, सॉरी, अगर आपको जो है वो डेंसिटी यानी रॉ पता है और वॉल्यूम पता है, तो अगर आप डेंसिटी रॉ और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करते हैं तो मास आपके पास आ जाएगा। हमारे पास जो डेंसिटी का यूनिट होता है वो होता है केजी पर मीटर का क्यूब। तो यहाँ पर एम जो है वो मास है, मास का यूनिट आपको पता है हमारे पास होता है केजी, और वॉल्यूम का यूनिट होता है मीटर क्यूब। तो ऐसा यूनिट क्या होगा हमारे पास डेंसिटी का, केजी पर मीटर क्यूब। तो सेंटीमीटर और हमारे पास जो है वो मिलीग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ये जो है ऐसा यूनिट नहीं है, सही है। ग्राम सेंटीमीटर क्यूब ये भी ऐसा यूनिट नहीं है, सिर्फ ऐसा यूनिट होगा केजी पर मीटर का क्यूब, ठीक है, जिसको आप इन्वर्स की फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो अब आ जाए हम मेजरिंग द डेंसिटी, यानी डेंसिटी को जो है वो मेजर करते हैं।
देखें स्टूडेंट, यहाँ पर जो है वो डेंसिटी के ऊपर ही बात हो रही है। डेंसिटी को आप यहाँ पर क्या बात हो रही है, एक काम करते हैं, पहले हम पढ़ लेते हैं इंग्लिश में ताकि अच्छी तरह समझ में आ जाए। It is to be notice, it is to be noted that there are two types of finding the density of a substance, either mathematically और experimentally by taking density of water at 4 degree Celsius as a reference, which is sometimes known as relative density or specific gravity. It has no unit. It is a number whose value is the same as that of the density in gram per centimeter cube. तो देखें हमारे पास डेंसिटी को मेजर करने के दो तरीके होते हैं। एक होता है मैथमेटिकली, जो कि हमने ऊपर पढ़ा, यानी मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है, वो जो है मैथमेटिकली तरीका है डेंसिटी को पता करने का। एक है एक्सपेरिमेंटली, यानी एक्सपेरिमेंट करके पैदा, एक्सपेरिमेंट कर कर पता करना, ठीक है। वो कैसे होगा, आप जो है वो पानी लेंगे 4 डिग्री सेल्सियस पे, सीधा सा जो है वो सिंपल सा ये कॉन्सेप्ट है, इसको बस याद रखिएगा। आप जो है वो पानी लेंगे 4 डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है, और उसकी डेंसिटी पता कर लेंगे, वाटर की डेंसिटी पता कर लेंगे, ठीक है। आपके पास वाटर की डेंसिटी आ गई। अब जो है वो रिलेटिव डेंसिटी क्या है, रिलेटिव डेंसिटी एक रेशो होता है। रिलेटिव डेंसिटी क्या होती है, रिलेटिव डेंसिटी को स्पेसिफिक ग्रेविटी भी कहा जाता है, और ये रेशो होता है जो कि आपको एक चार्ट पर दिया हुआ होता है, एक चार्ट पर दिया हुआ होता है। और ये रेशो किस तरह से आता है, डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस को डिवाइड कराना पड़ता है डेंसिटी ऑफ वाटर से, तो ये रेशो आपके पास आ जाता है। तो आपको रिलेटिव डेंसिटी जो है वो चार्ट पे दी हुई होगी, वैल्यू आपको पता होगी। अगर आप जो है डेंसिटी ऑफ वाटर जो कि यहाँ डिवाइड हो रहा है रिलेटिव डेंसिटी से मल्टीप्लाई करा दें तो आपके पास सब्सटेंस की डेंसिटी आ जाएगी। फिर से एक बार रिकॉल करता हूँ कि आपको जो है वो रिलेटिव डेंसिटी पता होगी, चार्ट पे दी हुई होती है, रेशो होता है, ठीक है, और डेंसिटी ऑफ वाटर आप पता कर लेंगे अपने तरीके से। तो जो भी सब्सटेंस होगा आप वाटर में उसकी जो है डेंसिटी आपको पता चल जाएगी। तो इस तरह से जो है वो हमारे पास रिलेटिव डेंसिटी मेजर की जाती है। अच्छा, अब एक छोटा सा न्यूमेरिकल है जिसमें हमें मास पता लगाना है, डेंसिटी दी हुई है। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, वर्क एग्जाम्पल 4। तो पढ़ते हैं लिखा हुआ क्या है। What is the mass as a What is the mass a solid iron wrecking ball of radius 18 centimeter if the density of iron is four seven point eight gram per centimeter cube। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि हमारे पास एक आयरन की बॉल है, यानी मैं आपको बताता हूँ ये है क्या चीज़। देखिए आपने देखा होगा कि एक जो है वो एक्सकेवेटर जैसी चीज़ बनी हुई होती है, एक क्रेन जैसी चीज़ होती है, उसके ऊपर आगे बॉल लगी हुई होती है। अगर आपने टॉम एंड जेरी देखा हो तो उसके अंदर ये बॉल होती है और उससे घर तोड़ा जाता है। उस बॉल को जो है वो घर से टकराया जाता है और घर टूटता रहता है। तो उस बॉल को जो है वो रैकिंग बॉल कहा जाता है, यानी जो वो क्रेन पे बॉल लटकी हुई होती है घर तोड़ने के लिए, उसे रैकिंग बॉल कहा जाता है। तो उस रैकिंग बॉल का आपको डायमीटर पता है वो, और आपको पता है वो जो है वो किस फॉर्म में होती है, सर्कल की फॉर्म में, स्पेयर की फॉर्म में होती है, सर्कल की नहीं स्पेयर की फॉर्म में होती है। तो उस स्पेयर का आपको डायमीटर पर रेडियस पता है, एटीन सेंटीमीटर और आपको जो है वो डेंसिटी पता है उस आयरन के बॉल की। तो बॉल की डेंसिटी कितनी है? Seven point eight centimetre gram per centimetre cube. Step number one में क्या करना है? स्टेप नंबर वन में हमने ये करना है कि ये जो हमारे को डेंसिटी दी हुई है, ये किस फॉर्म में दी हुई है? हमको ये ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब की फॉर्म में दी हुई है। तो हमें ऐसा यूनिट में ले जाना है। तो किस तरह से लेके जाएंगे? हम जो है वो 7.8 के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे 100 उसकी पावर क्यूब और डिवाइड कर देंगे थाउजेंड से। तो ये जो है हमारे पास सेंटीमीटर क्यूब से मीटर क्यूब में चला जाएगा, केजी पर मीटर क्यूब में चला जाएगा। एक बार फिर रिकॉल करता हूँ, 7.8 को मल्टीप्लाई करेंगे आप, जब भी आपको ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में दी हुई हो ना डेंसिटी, तो आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई बाय 100 और 100 की पावर होगी 3 यानी क्यूब, सही है, और डिवाइड कर देंगे 1000 से, तो आपके पास जो है वो डेंसिटी आ जाएगी केजी पर मीटर क्यूब में। स्टूडेंट अब जो है हम वॉल्यूम कैसे निकालेंगे? देखें हमारे पास जो है वो, वो जो बॉल है वो स्पेयर की फॉर्म में, अर्थ भी एक स्पेयर है, ठीक है, वो बॉल स्पेयर की फॉर्म में। तो स्पेयर का फॉर्मूला क्या होता है? Four upon three pi R cube. Formula याद रखें, four upon three pi R cube. जब भी आपको कोई स्पेयर दिया हुआ हो, यानी जो है वो सर्कल के, सर्कल जो है अगर थ्री डी फॉर्म में हो, यानी अगर थ्री डायमेंशन में हो तो वो स्पेयर बनता है। आपको मैं फिर बता रहा हूँ, अगर कोई सर्कल थ्री डायमेंशन, थ्री डायमेंशनल हो तो वो स्पेयर बनता है। तो स्पेयर का वॉल्यूम निकालने का फॉर्मूला है four upon three pi R cube, जो यहाँ लिखा हुआ है। तो आप क्या करेंगे, आपको फोर अपॉन थ्री दिया हुआ है, पाई की वैल्यू पता है थ्री पॉइंट वन फोर टू, सही है, three point one four two pi की वैल्यू होती है, और आपको रेडियस दिया हुआ है। तो पहले आप जो है वो 18 को जो है वो सेंटीमीटर से मीटर में लेके जाएंगे, 100 से डिवाइड करा के, ठीक है, 100 से डिवाइड हो गया। उसके बाद आप क्या करेंगे कि आप जो है वो four upon three pi R cube इन सबको आपस में सॉल्व करा देंगे, मल्टीप्लाई करा देंगे, तो आपके पास आ जाएगा zero point zero two four metre cube. तो अब आपके पास वॉल्यूम आ गया, आपके पास डेंसिटी आ गई, और रॉ आपके पास फार्मूला मौजूद है डेंसिटी का। तो वॉल्यूम जो है वो मल्टीप्लाई हो रहा होता है मास के नीचे, वॉल्यूम को जो है वो रॉ यानी पी के साथ मल्टीप्लाई करा दिया आपने ले जाके, तो रॉ जो है क्या बन गया, M is equal to rho multiply by V. तो आपको डेंसिटी भी पता है, वॉल्यूम भी पता है, दोनों को मल्टीप्लाई करा दें, आपके पास आंसर आ जाएगा। तो ये जो है मैंने आपको क्या सिखा दिया, वॉल्यूम निका-, मास निकालना सिखा दिया, अगर डेंसिटी दी हुई हो और आपको जो है वो वॉल्यूम पता हो। तो यहाँ पर हमारा लेक्चर जो है वो ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी, लेकिन अगर कुछ ना समझ में आया हो या कुछ रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में मैसेज करके पूछ लीजिएगा। ये न्यूमेरिकल आसान था और इसी पे जो है डायरेक्ट लिखा हुआ था तो मैंने आपको डायरेक्ट समझा दिया। तो एक बात याद रखिए कि किसी भी बॉल का वॉल्यूम पता करना हो या किसी भी स्पेयर का, बॉल भी एक स्पेयर की फॉर्म में होती है, ठीक है, तो उसके जो फॉर्मूला होता है वो four upon three pi R cube होता है, ठीक है। तो हमने वॉल्यूम पता कर लिया, चीज़ें पता कर कर हमने जो है वो हमारे पास क्या आ गई, हमारे पास मास आ गया उस बॉल का। रैकिंग बॉल जो कि इस्तेमाल होती है किसी चीज़ को तोड़ने के लिए, तबाह करने के लिए, जो कि हमारे पास क्रेन में लगी होती है।
तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक समझ में आ गया होगा। मैंने जो है वो नोट्स बना लिए हैं क्लास मैट्रिक के, क्लास नाइन के इंग्लिश बुक के। तो अगर आपको चाहिए हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर लीजिएगा, सौ रुपये उसकी फ़ीस है तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा। उसकी फ़ीस सौ रुपये रखने की वजह यह है कि काफ़ी मेहनत लगी है, काफ़ी टाइम लगा है उसको बनाने में, तो इसलिए उसकी फ़ीस जो है मैंने रखी है। और सौ रुपये इसलिए रखा है ताकि हर कोई जो है वो ईज़िली इसे बाय कर सके। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। अगर कुछ ना समझ में आया हो तो मैसेज करके पूछ लीजिएगा व्हाट्सएप पे, या जो कमेंट सेक्शन में मैसेज कर दीजिएगा, रिप्लाई कर दी, कमेंट कर दीजिएगा, मैं जवाब दे दूँगा। तो आखिर में कहूँगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दोस्त ज़रूर प्रेस कीजिएगा और चैनल को दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।